आज Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फ़ोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
हेलो दोस्तों, आइए देखते हैं एक प्रश्न। निम्नलिखित रैखिक समीकरण युग्म को प्रतिस्थापन या विलोपन विधि से हल कीजिए। एक सौ बावन एक्स माइनस तीन सौ अठहत्तर वाई बराबर माइनस चौहत्तर और दूसरी समीकरण है माइनस तीन सौ अठहत्तर एक्स प्लस एक सौ बावन वाई बराबर माइनस का छः सौ चार। तो देखिए, इन्होंने खुद ही कहा है या तो प्रतिस्थापन विधि से हल कीजिए या फिर विलोपन विधि से। तो हम यहाँ पर कौन सी विधि लगा रहे हैं? प्रतिस्थापन विधि लगा रहे हैं, ठीक है। प्रतिस्थापन विधि में क्या करते हैं कि किसी एक चर का मान उठा करके एक समीकरण से दूसरी समीकरण में रख देते हैं, ठीक है। तो प्रतिस्थापन विधि से, ठीक है। अब हमारी पहली समीकरण क्या है? एक सौ बावन एक्स माइनस तीन सौ अठहत्तर वाई बराबर माइनस का चौहत्तर, ठीक है। अब यहाँ से हम क्या कर सकते हैं? यहाँ से हम x का मान निकाल सकते हैं। तो एक सौ बावन एक्स बराबर कितना हो जाएगा? तीन सौ अठहत्तर वाई माइनस चौहत्तर, ठीक है। तो इसके बाद x बराबर कितना हो जाएगा? तीन सौ अठहत्तर वाई माइनस चौहत्तर और बटे में क्या आएगा? एक सौ बावन आ जाएगा। अब इसके बाद मैं क्या कर सकता हूँ? ऊपर से दो कॉमन ले सकता हूँ। तो दो कॉमन लेने से क्या होगा? दो एकम दो, दो अट्ठे सोलह और दो निम अट्ठारह, इतना वाई हो जाएगा माइनस ये कितना आएगा? दो तिया छः बचा एक, दो सत्ते चौदह, ठीक है, ये आ गया। और बटे में क्या है? एक सौ बावन है। तो दो से फिर एक सौ बावन को काट सकता हूँ कितनी बार में? दो सत्ते चौदह बचा एक और दो छिक्का बारह, यानी कि कितना आ गया? X बराबर आ जाएगा हमारे पास one eighty nine y minus सैंतीस और बटे में छिहत्तर, ठीक है। इसको हम क्या मान लेते हैं? इसको हम मान लेते हैं समीकरण एक। अब हम क्या करेंगे? अब हम x का मान, x का मान कहाँ पे रखेंगे? दूसरी समीकरण में रखेंगे, ठीक है। तो x का मान हम कौन सी समीकरण में रखेंगे? ये जो दूसरी समीकरण है हमारी माइनस का तीन सौ अठहत्तर एक्स प्लस एक सौ बावन वाई का मान माइनस तीन सौ अठहत्तर एक्स, तो माइनस तीन सौ अठहत्तर एक्स और क्या है? प्लस एक सौ बावन वाई प्लस एक सौ बावन वाई बराबर बराबर क्या है? माइनस का छः सौ चार में रखने पर, ठीक है। जब हम इसमें रखेंगे तो बताइए क्या आ जाएगा, क्या आएगी हमारे पास समीकरण? माइनस तीन सौ अठहत्तर तो है ही, x की जगह पे हम क्या रख देंगे? एक सौ नवासी वाई माइनस सैंतीस बटे में छिहत्तर प्लस एक सौ बावन वाई बराबर माइनस का छः सौ चार। ठीक है, अब देखिए यहाँ पर भी मैं क्या कर सकता हूँ, दो से पहले इसको काट सकता हूँ, तो कितना आएगा, दो एकम दो, ठीक है, और दो अट्ठे सोलह और दो निम अट्ठारह, और ये कितना आ जाएगा, दो तिया छः, ठीक है, दो तिया छः और एक बचा और दो अट्ठे सोलह यानी कि अड़तीस। ठीक है, तो ये हमारा क्या आ गया, माइनस का एक सौ नवासी, इसकी गुणा होनी है एक सौ नवासी वाई माइनस सैंतीस में, और बटे में क्या है, अड़तीस प्लस एक सौ बावन वाई बराबर माइनस का छः सौ चार। अब हम यहाँ पर क्या करेंगे, एलसीएम ले लेंगे अड़तीस, तो ये क्या आ जाएगा, एक सौ नवासी, ठीक है, और इसकी गुणा होनी है एक सौ नवासी वाई में और माइनस का सैंतीस में प्लस एक सौ बावन में वाई में किसकी गुणा होगी, अड़तीस की गुणा हो जाएगी, और ये किसके बराबर होगा, माइनस छः सौ चार के बराबर। ठीक है, किसके बराबर होगा, माइनस का छः सौ चार। अब यहाँ से क्या होगा, अड़तीस की इसमें गुणा हो जाएगी इधर, और ये कितना आएगा बताइए। तो अब देखिए जब हम इसकी अंदर गुणा करेंगे तो ये कितना आएगा, पैंतीस सात सौ इक्कीस, वो भी माइनस का वाई, फिर माइनस माइनस प्लस हो जाएगा और ये हो जाएगा छः नौ नौ तीन, ठीक है, फिर प्लस एक सौ बावन की अड़तीस में गुणा होगी तो कितना आएगा, पाँच सात सात छः वाई, ठीक है, और इसके बाद जब अड़तीस की छः माइनस छः सौ चार में गुणा होगी तो क्या आएगा, माइनस का बताइए कितना आ जाएगा, ये ये आ जाएगा हमारा दो दो नौ पाँच दो, ठीक है। अब यहाँ से पैंतीस सात सौ इक्कीस में से इसे घटाएंगे, अब देखिए यहाँ से कितना हो जाएगा, ये ये आएगा हमारा माइनस का दो नौ नौ चार पाँच वाई, ठीक है, और जब ये उधर जाएगा तो ये कितना हो जाएगा, माइनस का ये आ जाएगा दो नौ नौ चार पाँच, ठीक है, ये दोनों जुड़ जाएंगे। तो इसके बाद अगर हम y का मान निकालें तो y बराबर क्या आएगा, माइनस का दो नौ नौ चार पाँच और बटे में माइनस का दो नौ नौ चार पाँच, तो ये दोनों तो पूरा पूरा कट जाएगा एक बार में, है ना। तो y बराबर क्या आ जाएगा, माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, यानी y बराबर कितना आ गया, एक आ गया। अब हम x का मान निकालेंगे, तो हम क्या करते हैं, y का मान समीकरण एक में रख देंगे, y का मान किस में रख देंगे, समीकरण एक में, ठीक है। तो समीकरण एक में रखेंगे जब y का मान, तो x बराबर कितना हो जाएगा बताइए, समीकरण एक क्या है, एक सौ नवासी वाई है ना, वन एट नाइन वाई है ना। तो यहाँ पे y की जगह पे एक रखेंगे तो ये ए, एक बार में तो एक ही आ जाएगा ये, है ना। माइनस कितना हो जाएगा, माइनस का सैंतीस, ठीक है, और बटे में क्या है छिहत्तर। तो इसको घटाते हैं तो नौ में सात जाएगा दो, आठ में से तीन गया पाँच और एक, और बटे में कितना है छिहत्तर। तो छिहत्तर दूनी कितना होता है, एक सौ बावन होता है, यानी ये दो आ जाएगा। तो x बराबर कितना आ गया, x बराबर दो आ गया और y बराबर एक आ गया। तो हम यहाँ लिख सकते हैं अतः हमारी समीकरण का हल क्या होगा, x बराबर दो कॉमा y बराबर एक, और यही हमारा उत्तर हो जाएगा।
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET I I T JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।